और बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर के साथ करेंगे। बड़ी खबर पंचकुला से आ रही है। बीजेपी प्रस्तावित कार्यकारिणी की बैठक गृह मंत्री Amit Shah की अध्यक्षता में होगी मीटिंग। सुबह करीब 11 बजे से कार्यक्रम की शुरुआत। बीजेपी पदाधिकारी कार्यकर्ताओं का पहुंचना शुरू। करीब 4500 पदाधिकारी नेता कार्यकर्ता होंगे शामिल। सीएम सैनी, चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान भी होंगे शामिल। केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल भी होंगे शामिल। चुनाव सह प्रभारी विप्लव कुमार देव भी रहेंगे मौजूद। तो बड़ी खबर पंचकुला से आ रही है, जहां बीजेपी कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है। गृहमंत्री Amit Shah पहुंच रहे हैं। लगातार वहां पर बीजेपी नेताओं का पहुंचना जारी है। इस बैठक की अध्यक्षता गृहमंत्री Amit Shah करेंगे। सीएम नायब सिंह सैनी सहित कई बड़े बीजेपी नेता इस बैठक में शामिल होंगे। चुनाव प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान भी इस बैठक में शामिल होंगे। मनोहर लाल भी इस बैठक में शामिल होंगे। तो बड़ी खबर पंचकुला से आ रही है, जहां बीजेपी कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है। गृहमंत्री Amit Shah की अध्यक्षता में ये बैठक की जाएगी। करीब 4500 पदाधिकारी, नेता और कार्यकर्ता इस बैठक में शामिल होंगे। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए विपिन परमार, इनपुट एडिटर, हमारे साथ जुड़ गए हैं। आपके पास आएंगे। देखिए, जिस तरह से देख रहे हैं हम, लगातार बैठकों का दौर जारी है और एक बार फिर से पंचकुला में बैठक की जा रही है। और जिस तरह से देखिए लगातार तैयारियां की जा रही हैं विधानसभा चुनाव को लेकर, और इस बैठक में जिस तरह से बड़े नेता शामिल होंगे, कार्यकर्ता भी शामिल होंगे और बैठक की अध्यक्षता की जाएगी गृहमंत्री Amit Shah द्वारा। क्या कुछ अपडेट है इसको लेकर?
देखिए, बिल्कुल दो चरणों में ये बैठक जो है वो होगी और इस समय तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का आत्म मंथन, आत्म चिंतन जो है वो चल रहा है। चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे कांग्रेस हो, तमाम लोग जो हैं इस बात को लेकर इंश्योर कर रहे हैं कि विधानसभा चुनावों के लिए कोई भी कमी जो है, कोई कोर कसर जो है वो ना रहे। और इसी को लेकर ये महत्वपूर्ण बैठक जो है वो आज Amit Shah केंद्रीय गृह मंत्री जो है वो करने जा रहे हैं। हरियाणा का रोड मैप क्या रहेगा, हरियाणा किस तरह से भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनावों में जाएगी, इसको लेकर जो है गृह मंत्री Amit Shah जो है यहां पर आज तमाम तरह के दिशा निर्देश और गुरुमंत्र जो है वो देते नजर आएंगे।
जी
दो चरणों का जिक्र मैंने किया। पहले चरण की अगर बात करें तो इस चरण में जो है मुख्यमंत्री नायब सैनी, हरियाणा भारतीय जनता पार्टी के प्रभारी विप्लव देव, उनके साथ फणेंद्र शर्मा और तमाम जो बड़े नेता हैं, चाहे वो कैबिनेट के सहयोगी हैं, चाहे वो राज्य मंत्री हैं, चाहे जो है सांसद हैं, वो यहां पर मौजूद रहेंगे।
जी
और इसके साथ साथ पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल भी इस बैठक में जो है वो पहले चरण में जो है मौजूद रहेंगे। तो ऐसे में पहले स्टेट यूनिट की ओर से जो है वो कहीं ना कहीं आत्ममंथन किया जाएगा और उसके बाद दूसरा चरण जब शुरू होगा तो उसमें केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah पहुंचेंगे। आप देख सकते हैं कि तैयारियां यहां पर जोरों पर है और ऐसे में कहीं ना कहीं अगर बात करें तो तमाम तरह की तैयारियों के लिए जो है यहाँ पर नेता जो है वो पहुंच रहे हैं। कंवरपाल गुर्जर को आप जो है वो यहाँ पर देख सकते हैं, वो भी यहाँ पर पहुंचे हैं। तमाम विधायक यहाँ पर जो है वो पहुंचना शुरू हो चुके हैं। तो ऐसी परिस्थिति में कहीं ना कहीं, क्योंकि विधानसभा चुनाव जो है वो बिल्कुल अब ऑन the chart या फिर ये कहें कि काउंटडाउन उनका शुरू हो चुका है। लोकसभा चुनावों में जिस तरह से पार्टी की परफॉर्मेंस रही, उस परफॉर्मेंस को देखते हुए कहीं ना कहीं एक आत्ममंथन, एक आत्मचिंतन जो है भारतीय जनता पार्टी की ओर से किया जा रहा है।
जी
आउटरीच प्रोग्राम किस तरह से लोगों के साथ, जनता के साथ समन्वय बनाना है, किस तरह से सरकार के केंद्र और राज्य सरकार के मुद्दों को जो है वो जो है जनता तक लेकर जाना है और कार्यकर्ताओं की दिक्कतें क्या है उनको जो है वो आज यहाँ पर जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री के द्वारा जो है वो एड्रेस किया जाएगा, सुना जाएगा और साथ ही साथ अपनी ओर से क्या कुछ पार्टी की ओर से केंद्रीय स्तर पर जो है वो तैयारी जो है स्टेट इलेक्शंस को लेकर करनी है, इसको लेकर भी गुरुमंत्र जो है वो Amit Shah की ओर से दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं एक विशाल मंच जो है ताऊ देवीलाल स्टेडियम में यहाँ पर बनाया गया है, जहां पर तमाम लीडरशिप जो है, सीनियर लीडरशिप जो है वह रहेगी। और वहीं नीचे की अगर बात करें तो 4.5, 4 से 5 हजार कार्यकर्ता जो है वो मौजूद रहेंगे स्टेट यूनिट के, यानी कि तमाम जिलों से पदाधिकारियों को बुलाया गया है। तमाम आला नेता जो है पार्टी का जो रिप्रेजेंटेशन करते हैं प्रदेश में, उन नेताओं के साथ जो है आज गहन मंथन और चिंतन जो है वो यहाँ पर किया जाएगा। ऐसे में पूरी तैयारी जो है यहाँ पर की गई है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अगर बात करें, क्योंकि दोनों ओर से, चाहे वो विपक्ष हो या सत्ता पक्ष हो, दोनों ओर से, चाहे कांग्रेस की अगर बात करें तो कांग्रेस भी लगातार जो है वो जनता के बीच में जाकर कई तरह के प्रोग्राम्स जो है उनकी ओर से कार्यकर्ता सम्मेलन किए जा रहे हैं।
जी
तो वहीं दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी जो है वो कार्यकर्ताओं को एकजुट कर कर जो है वो प्रदेश के विधानसभा चुनावों में जाना चाहती है।
जी
भारतीय जनता पार्टी के लिए एडवांटेज ये है कि बूथ स्तर पर कार्यकर्ता जो है मौजूद है, यानी कि संगठन बना हुआ है। लेकिन कांग्रेस का संगठन पिछले 10 साल से जो है प्रदेश में नहीं है, ये एक बड़ी चुनौती है। तो ऐसे में विपक्ष की जो स्ट्रैटेजी है उसको काउंटर स्ट्रेटेजाइज करते हुए किस तरह से विधानसभा चुनाव लड़ने हैं, इसको लेकर जो है वो Amit Shah, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah जो है वो यहाँ पर पहुंचेंगे। उनकी ओर से नेताओं से बात भी की जाएगी और उससे पहले पहले चरण में स्टेट के जो तमाम आला नेता हैं, प्रभारी हैं, चाहे संगठन मंत्री हैं, चाहे विधायक हैं, सांसद हैं, मंत्री हैं, वो जो है वो तमाम लोग जो है वो आत्ममंथन और आत्मचिंतन करते नजर आएंगे और एक खाका तैयार कर कर जो है वो उससे दूसरे चरण के दौरान जो है वो केंद्रीय गृह मंत्री के सामने रखने का काम किया जाएगा।
जी
जी
बिल्कुल। और देखिए, जिस तरह से इस बार जेजेपी भी साथ में नहीं है, बीजेपी के अलग चुनाव लड़ रही है, वहीं बार बार जिस तरह से कांग्रेस दावा कर रही है कि उनके पास बहुमत नहीं है, इसको लेकर भी चुनौती है। और अब कहीं ना कहीं कई चुनौतियां बीजेपी के सामने नजर आ रही हैं और कार्यकर्ताओं को किस तरह से एक साथ लेकर चलना है ये भी कहीं ना कहीं तय करना है बीजेपी को।
देखिए, जननायक जनता पार्टी ने पिछली बार भी अलग से चुनाव लड़ा था, लेकिन उस समय विधानसभा की परिस्थिति ऐसी बनी कि चुनावों के बाद जो नतीजे आए, बिना गठबंधन के सरकार बना पाना जो है वो मुनासिब नहीं था।
जी
और ऐसे में वो गठबंधन बना, 4.5 साल चला और उसके बाद उसको तोड़ा गया।
जी
तो ऐसी परिस्थिति में क्योंकि जननायक जनता पार्टी अब अलग हो चुकी है, तो भारतीय जनता पार्टी पिछली बार भी 90 की 90 विधानसभा चुनावों पर सीटों पर चुनाव लड़ी थी और इस बार फिर से एक बार फिर से 90 की 90 विधानसभा सीटों पर जो है चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। वहीं चुनौतियों की अगर बात करें तो चुनौती सबसे बड़ी किसी भी मौजूदा सरकार के सामने एंटी इनकम्बेंसी की रहती है। 10 साल से सरकार जो है प्रदेश में है, ऐसे में एंटी इनकम्बेंसी का फैक्टर किस तरह से जो है उसको हटाया जा सकता है, लोगों के बीच में अपनी नीतियों को किस तरह से बताया जा सकता है, कौन से वो प्रोग्राम्स थे जिन्होंने लोगों को सहूलियत दी, कौन सी वो सुविधाएं थी, कौन सी वो योजनाएं थी जो लोगों तक पहुंची, वो तमाम चीजें हैं। वो आउटरीच प्रोग्राम जो है वो जनता के साथ एक समन्वय क्रिएट करने के लिए जो है बेहद ज्यादा जरूरी होता है। तो ऐसे में पार्टी लीडरशिप तमाम कार्यकर्ताओं को यही बात आज समझाती नजर आएगी कि अगर आप जनता के बीच में जा रहे हैं तो पार्टियों की प्रचार नीतियों का प्रचार जरूर करें और तमाम चीजें जो है उन्हें समझाने का, बताने का प्रयास करें। अब ऐसी परिस्थिति में आप चुनाव के मुहाने पर है, लोकसभा में आप 5-5 सीटों पर यानी कि बराबरी के मुकाबले पर आकर रुके, लेकिन अब आप नहीं चाहेंगे कि इस तरह की कोई परिस्थिति आए कि आपको या तो गठबंधन की जरूरत पड़े या जो है आपको किसी के सहयोग से सरकार बनानी पड़े। तो ऐसी परिस्थिति में वो जो परफॉर्मेंस लोकसभा का है उसको पीछे छोड़ते हुए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को आज Amit Shah यही गुरुमंत्र देते नजर आएंगे कि नई शुरुआत के साथ जो है विधानसभा चुनाव में उतरे और तमाम मुद्दों को जो है जनता के बीच में रखने का काम करें।
जी
और यही विपक्ष भी स्ट्रेटेजाइज कर रहा है कि किस तरह से जो सीटों में इजाफा हुआ लोकसभा चुनावों में, चाहे वो कांग्रेस पार्टी की परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो सीटों के इजाफे की बात करें या वोट शेयर के इजाफे की बात करें तो उसको मेंटेन करने के लिए भी कांग्रेस जो है वो जहदोजहद कर रही है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, शुक्रिया विपिन।
तो ऐसे में दोनों पार्टियां।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया विपिन हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी साझा करने के लिए। वहीं हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने पंचकुला के एमडीसी में स्थित बीजेपी के प्रदेश कार्यालय पंचकमल में प्रदेश के पदाधिकारी, जिलाध्यक्षों और जिला प्रभारियों के साथ गृह मंत्री Amit Shah के विस्तारित प्रदेश कार्यकारिणी बैठक को लेकर चर्चा की। इस अवसर पर प्रदेश पदाधिकारी और जिलाध्यक्ष और प्रभारी से चर्चा की गई। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने कहा कि केंद्रीय नेतृत्व, केंद्रीय मंत्री Amit Shah द्वारा जो मार्गदर्शन किया जाएगा उसको धरातल पर उतारा जाएगा। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने बैठक के बाद कहा कि Amit Shah का हरियाणा के कार्यकर्ताओं को प्रदेश विस्तारित कार्यकारिणी की बैठक में मार्गदर्शन मिलेगा। उन्होंने कहा इसमें राजनीतिक प्रस्ताव भी पास होगा। उन्होंने कहा कि आगामी क्या कार्य करने हैं उस पर भी संगठनात्मक चर्चा होगी।
भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, भारत सरकार में गृह मंत्री आदरणीय Amit Shah जी का हरियाणा के कार्यकर्ताओं को इस प्रदेश विस्तारित बैठक में मार्गदर्शन मिलेगा।
और इस बैठक में क्योंकि हम लोकसभा चुनाव से आए हैं और विधानसभा चुनाव हमारी दहलीज के ऊपर खड़े हैं, इसमें राजनीतिक प्रस्ताव भी पास होगा। आगामी क्या क्या कार्य हमने करने हैं उसके ऊपर भी संगठनात्मक चर्चा होगी। हमारी केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार ने जनहित में लगातार क्या क्या कदम उठाए हैं उनको लेकर के भी चर्चा होगी। ये पहली ऐसी सरकार है जो गरीब को मजबूती की तरफ ले जाने का काम, जिसके मूल भावना में अंत्योदय है, गरीब व्यक्ति को आगे बढ़ाने का काम 10 वर्षों में हमारी डबल इंजन की सरकार।